हे दस्तो मेरा नामे सुबोजित स्वागत करता हूँ आप सबका एक और नए वीडियो में आज में आप लोगे सामने अन्बॉक्स और रिव्यू लेकर आप एक प्रोडिट का जो कि मैंने पर्चेस किया है अपने मनी से और ये जो है लेंस काट का एक प्रोडिट है एक ग्ला करती है जो हमारे आइस को बहुत साथा डामेज करती है तो लॉक्डाउन के टाइम पर मैंने बहुत देर तक बैट-बैट के एडिटिंग किया अपने कंप्यूटर में बहुत जादे नेट को सर्फ किया और उसकी विजसे मेरे आइस में ड्राइनेस होने रगी थी इचिंग होती थी बहुत साथ दकलीफ होती थी तो मेरे फ्रेंड ने मुझे जो है सजेस्ट किया कि इस प्रोडेट को एक बार ट्राइ करके देखने के लिए तो मैंने जो है इसको ऑडर किया और यह मेरे को मिल गया है तीन दिन के अंदर तो इस लाइक होता क्या है आप ज समझ में मुझे आने रही थी इसलिए मैंने क्या सोचा है कि जो इसको फिजिकल स्टोर में जाके ही पर्चेस किया जाए वहां अब जब जाएंगे तो वहां पर आपको फ्रेम्स देखने को मिल जाएंगी आप उस फ्रेम्स को टेस्ट करके देख सकते हो आपके साइस के आपस अपने शोपीस पे लगाते हैं तो इस चीज़ का बहुत ज़्यादा थमस अब देता हूँ मैं कि इस कोविट टाइम पे इन लोगों ने बहुत जादी है तो आज हम इस प्रोडेट को अन्बॉक्स करेंगा और मैं रिव्यू करूँगा कैसा क्या प्रोडेट है इसम का आपके पास अगा डिफरेंट फोकल लेंस के कुछ है तो आप उसको भी पर्चेस कर सकते हैं इसमें इनके पास जो है ना दो तरह के लेंसे अवेलेबल है एक जो लेंस है वो बेसिक वाला है दूसरा जो है इनके प्रीमिम काटेगरी वाला लेंस है तो बेसिक वाला जो उसमें सिर्फ और सिर्फ आपको blue lens मिलेगा आपके frame में लगा हुआ वो जो है scratch resistant नहीं रहता है बिल्कुल भी और उसमें जो है कुछ coatings रहती है nano coatings वो जो है उसमें नहीं मिलेगी आपको जबकि जो premium वाला जो है और dust repellent रहता है और scratch resistant रहता है तो वह better option है मैंने उसको इसलिए नहीं लिए क्योंकि मुझे इसको बाहर पैनने के लिए बिल्कुल भी नहीं चाहिए था मुझे अपने computer में काम करने के लिए चाहिए था क्योंकि जब ही मैं computer में बैठता हूँ और जाधा दित्ता काम करता हूँ तो मेरे जो eyes है वो dry हो जाती है और आके सूपने लगती है इसलिए जो है मैंने इस प्रवडेक्ट रोपर्चेस किया तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं यह बताना चाहूँगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो like कीजीगा शेयर कीजीगा subscribe कर दीजीगा मेरे चैनल को अगर आप मेर की भी बात करेंगे so friends as you can see यह जो है इसका packaging है कुछ ऐसा lens card का जो है लिफाफा आता है इसके अंदर जो है product आता है तो इसको जो मैं बहान निकाल देता हूँ और इसके अंदर जो है मेरा bill भी दिया हुआ है तो bill भी निकाल लेता हूँ एक बार मैं आपको bill दिखा देता क्या rate का मुझे यह पड़ा है so its rate is about 1118 rupees जो कि 1119 rupees का मेरे को पड़ा है और यह जो है मेरे जो frame है वो air करके जो है frame वो है और यह जो है बिलकुल एक दम जो है pain वाला zero focal length वाला जो है lens है तो it's like जो है ऐसा कुछ packaging में आता है तो इसको open कर लेते हैं और अंदर देखते हैं क्य इसका quality content आता है तो जब आप box को plastic को बाहर कर देते हैं तो आप यह देख सकते हैं यह फ्रेम का box है तो आप यह box बहुत ही तगड़ा लग रहा है बहुत ही अच्छे premium quality का box है यह और जो matte finish है वो बहुत ही अच्छा लग रहा आप यह देख सकते हैं यहाँ पर lenscard.com लिखा और पीछे जो है यह देखको तो हापन का लोगो गैश्वा लगा हुआ है और इस बॉक्स ओपन करतें है तो बाक्स ओपन करें का तो भाउत अच्छा प्रीमियम फील जह आ रहा है तो आप ये देख सकते हैं इसके अंदर लिखा हुआ है तो ये चीज भी इसमें लिखा हुआ है तो ठीक है अपन इसके साथ आपको ये glasses मिल जाते हैं और एक cleaning cloth जो है आपको मिल जाती है तो cleaning cloth की जो quality है वो भी देख लेते हैं तो आप ये देख सकते हैं जो cleaning cloth की quality है वो भी बहुत अच्छी है और ये जो है frame मैंने जो है order किया है ये वाला है तो इस पे जो है आप ये देख सकते हो एक हलकी सी coating की हुई है जिसकी वैसे जो है ये थोड़ा सा जो है ना हलका सा blue leash tint दे रहा है अब हलका सा आप ये देख रहे होगा ये ब्लू कलर को जो है ये हमेट कर रहा है हलका हलका blue कलर पी आपको दिख रहा होगा जो की side side में दिख रहा होगा ये हमेट कर रहा है और इसका weight या literally बहुत जादा हलका है और आप ये देख सकते हो कि ये stretchable भी है यह जो है flexible है बहुत जाता यह टूटेगा नहीं easily और आप यह देख सकते हो यहाँ जो है इसके eye cushioning भी दी हुई है यहाँ पर जो एक अच्छी चीज है और अगर हम इसको बंद भी करेंगे तो अच्छा जो है लग रहा है यह इसको जो है मैं pan के भी आपको दिखा देता अल्दो वेट तो जो है इसका बहुत ही light है pan के भी एक बर्चो है मैं आपको यह दिखा देता हूँ कैसी इसकी fitting है तो जैसे कि आप यह देख सकते हो मैंने इसको pan लिया है और इसकी fitting आप देख सकते हो sides से ऐसा कुछ है और इस side से भी मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ ऐसा है और जो है बहुत जादा comfortable है और हलका सा जो है इसमें zoom है थोड़ा सा लग रहा है बहुत ही minor से है आपको ऐसा समझ में नहीं आएगा और एक हलका सा जो है इसमें yellow stave tint है जो मुझे हलका सा लग रहा है करके इस लाइक मेरे को लगता है कि blue light को कम करने के लिए यह हलका सा yellow light है yellow tint है इसमें होगा इसके lens में जो कि मुझे पहने के बाद पता चल रहा है तो इस लाइक जो quality है वो बहुत जाद अच्छा है इसको आप बहुत देर तक पहन सकते हो बहुत जादा lightweight है में को तो अभी में मैं पहन रहा हूँ तो मुझे समझ में नहीं है कि मैंने glasses भी पहने करके इस लाइक बहुत जादा light है और थोड़ा सा यहाँ वाला जो area है उसके लिए मुझे थोड़ा सा मतलब भी लग रहा है करके क्योंकि मैं जो usually specs पहनता नहीं हूँ भी पहली बार पहन रहा हूँ तो थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ा सा मेरे को हो रहा irritation पर वो धे क्योंकि लो मैं